सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने इस यूट्यूब चैनल को और दबा दीजिए बेल आइकन को लेटेस्ट एजुकेशन वीडियोस के लिए। साथियों, इस वीडियो में हम तैयारी करने वाले हैं हिंदी शिक्षण के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की, जो कि परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत उपयोगी हैं और वर्तमान में इन प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं। आप लोग ये वीडियो अपने मित्रों को भी शेयर करें जिससे उनके पास भी पहुंच जाए। चलिए पहले ही प्रश्न से स्टार्ट कर रहे हैं। मौखिक भाषा को जांचने के लिए इनमें से कौन सा तरीका महत्वपूर्ण है? क्या कह रहे हैं, मौखिक भाषा को जांचने के लिए कौन सा तरीका महत्वपूर्ण है? तो ऑप्शन दिया हुआ है पढ़ना, पढ़वाना पहला है। देखिए, मौखिक भाषा की जांच करनी है जिसमें ज़्यादा बोलने की बात रहे। पाठ्य से संबंधित प्रश्न के उत्तर पूछना, छात्रों से बातचीत करना या फिर छात्रों से गीत गाने को कहा जा सकता है। तो क्या रहेगा इसका सही उत्तर? मौखिक भाषा को जांच करने के लिए सबसे अच्छा तरीका रहेगा छात्रों से बातचीत करना। आप छात्रों से बातचीत करेंगे तो उससे पता चलेगा कि उन, उन्हें कहाँ प्रॉब्लम है, वो मतलब मौखिक अभिव्यक्ति कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, ये रहेगा सही। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है उपचारात्मक शिक्षण का उद्देश्य क्या है। तो देखिए, निदानात्मक में तो खोजा जाता है कि क्या समस्या छात्र के अंदर है और उस समस्या को ढूंढ करके जब दूर दोष दूर किया जाता है, उसका निवारण किया जाता है, उपचार किया जाता है, तो वो होता है उपचारात्मक शिक्षण। पहला ऑप्शन दिया हुआ है छात्र को शिक्षित करना, तो ये तो ठीक नहीं होगा। छात्र के दोषों को पहचानना, ये भी ठीक नहीं होगा क्योंकि उपचार करना है। छात्र के दोषों को दूर करना, हाँ ये ठीक रहेगा। छात्रों के बीच भेद करना, ये तो बिल्कुल सही गलत है। तो छात्र के दोषों को दूर करना उपचारात्मक शिक्षण का उद्देश्य रहेगा, ये होगा सही उत्तर। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं, जहां दिया हुआ है निम्नलिखित में से कौन सा कारण बालकों के मानसिक तौर पर बीमार होने से संबंधित है। देखिए, बच्चा मानसिक तौर पर बीमार है ये कैसे पता चल जाएगा, और यहाँ पर ये संबंधित नहीं है। प्रश्न ध्यान से देख लें, निम्नलिखित में से कौन सा कारण बालकों के मानसिक तौर पर बीमार होने से संबंधित नहीं है, पूछा है कि बालक मानसिक तौर से मानसिक तौर पर क्या है, बीमार नहीं है। क्या कहा? पारिवारिक वातावरण के कारण पहला, सामाजिक वातावरण के कारण दूसरा, विद्यालयी वातावरण के कारण तीसरा, या फिर खेल परिसर का वातावरण चौथा। क्या रहेगा इसका सही उत्तर? तो निम्नलिखित में से कौन सा कारण बालकों के मानसिक तौर पर बीमार होने का कारण नहीं है? देखिए, एक ये तो मानसिक तौर पर बीमार होने का कारण है, पारिवारिक सामाजिक वातावरण भी एक कारण हो सकता है और विद्यालय भी हो सकता है, लेकिन खेल परिसर का जो वातावरण है ये मानसिक तौर पर बीमार होने से संबंधित नहीं है। ये रहेगा इसका सही उत्तर चौथा वाला।
आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है आपकी कक्षा का कोई छात्र अच्छे से नहीं पढ़ पा रहा है, इस स्थिति में आप क्या करेंगे? उसे डांटेंगे, उसे सजा देंगे, कारण जानने का प्रयास करेंगे या फिर प्रधानाध्यापक से शिकायत करते हुए उसका दाखिला रद्द करवा देंगे। क्या करवा देंगे? खारिज करवा देंगे या फिर रद्द करवा देंगे। तो क्या होगा यहाँ पर सही उत्तर? ध्यान से, और ऐसे प्रश्न बिल्कुल इजी रूप से पूछ लिए जाते हैं। कभी-कभी ऐसी परीक्षाएं भी हो, मतलब किन्हीं किन्हीं परीक्षाओं में या फिर ctet में तक मैंने ऐसे प्रश्न देखे हुए हैं, जो कि लगभग 10 प्रश्न तो ऐसे होते हैं, 5 से 10 प्रश्न जो इजी होते हैं, और फिर जो 20 प्रश्न होते हैं वो थोड़े से हार्ड रहते हैं, तो उनकी तैयारी अपन को यहाँ करना है। क्या होगा सही उत्तर? आपकी कक्षा का कोई छात्र अच्छे से नहीं पढ़ पा रहा है तो आप इस स्थिति में क्या करेंगे? कारण जानने का प्रयास करेंगे, ये है बिल्कुल से सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है नीरज ई को र बोलता है। क्या बोलता है? ई वर्ण को र बोल, बोलता है, तो उसकी इस अशुद्धि को किस प्रकार दूर किया जा सकता है? यदि कोई बच्चा है वो क्या बोल रहा है, ई को र बोल रहा है, तो उसकी इस अशुद्धि को किस प्रकार दूर किया जा सकता है? नीरज को इन दोनों वर्णों के उच्चारण की रिकॉर्डिंग देनी चाहिए, ठीक है, कि अपन ने रिकॉर्ड करके दिया कि देखो तुमने ये गलत बोला है। दूसरा, शिक्षक को दोनों वर्णों के उच्चारण स्वयं करके बाद में छात्रों से अभ्यास कराना चाहिए, बिल्कुल ये ज़्यादा सही लग रहा है, ये बिल्कुल से गलत है। उसे वर्णों को बार-बार बोलने, बोलकर अभ्यास करने के लिए कहेंगे, ये भी ठीक है। उसे बार-बार इन दोनों शब्दों का उच्चारण करने के लिए कहेंगे, लेकिन जो ज़्यादा ठीक यहाँ पर लग रहा है ये सेकंड वाला। सही उत्तर क्या होगा? ये सेकंड वाला जो है ये रहेगा इसका सही उत्तर, क्योंकि ज़्यादा दिया हुआ है इनमें से कौन सी बीमारी गणित विषय से संबंधित है। तो देखिए यहाँ पर है पूछा है, चूँकि मैं ये वीडियो फिर से अपलोड कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर मैंने नहीं है ऑप्शन पढ़ के और फिर डिप्रेशन लगाया था, लेकिन गणित विषय से संबंधित है पूछा है, तो डिस्कैलकुलिया जो है ये पर्टिकुलर एक बीमारी है जो कि गणित विषय से संबंधित है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहाँ पर दिया हुआ है बहुभाषिक कक्षा में हिंदी भाषा शिक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तरीका उत्तम है। देखिए बहुभाषिक कक्षा है मतलब कि विभिन्न भाषाएं वहाँ पर पढ़ाई जा रही हैं, तो उसमें हिंदी भाषा का शिक्षण होना है, तो उसके लिए कौन सा तरीका उत्तम रहेगा? हिंदी भाषा की फिल्में दिखाकर, तो ये तो गलत होगा, हिंदी भाषा की फिल्में अकेले दिखाएंगे तो वहाँ थोड़ी तरीका उत्तम है शिक्षण का। आपस में बातचीत करके, तो क्या बातचीत करके हो सकता है? हाँ, थोड़ा सा संभव है, लेकिन अगले ऑप्शन देख के पता चलेगा।
छात्रों से निबंध, कहानी आदि लिखवा कर, तो ये तो ठीक नहीं है। हिंदी भाषा से संबंधित विषयों की रिकॉर्डिंग सुनाकर, यह भी गलत है। देखिए, बहुभाषिक कक्षा है, भाषिक कक्षा है, बहुभाषिक बोलने वाली, बहुत सारी भाषाओं के बोलने वाले, तो यहाँ आपस में बातचीत करके शिक्षण कराया जाना संभव है, ये रहेगा इसका सही उत्तर। तो सेकंड ऑप्शन जो है ये होगा सही। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है नब्बे से सौ या फिर नब्बे से एक सौ नौ बुद्धि लब्धि वाले विद्यार्थी किस श्रेणी में आते हैं। नब्बे से एक सौ नौ बुद्धि लब्धि वाले विद्यार्थी किस श्रेणी में आते हैं ये बताना है। तो औसत दिया हुआ है ऑप्शन में पहला, औसत से अधिक दिया हुआ है दूसरा, और औसत से कम तीसरा, और बुद्धिमान चौथा दिया है। तो क्या रहेगा सही उत्तर? नब्बे से और एक सौ नौ बुद्धि लब्धि वाले जो होते हैं वो औसत बुद्धि वाले कहलाते हैं। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है हरलीन कौर चौथी कक्षा की छात्रा है, उसकी मातृभाषा पंजाबी है, इस कारणवश वह हिंदी भाषा के प्रयोग में गलतियां करती है। इस अशुद्धि को किस प्रकार दूर किया जा सकता है? एक बार और पढ़ लेते हैं प्रश्न को। हरलीन कौर चौथी कक्षा की छात्रा है, उसकी मातृभाषा पंजाबी है, इस कारण वह हिंदी भाषा के प्रयोग में गलतियां करती है। तो इस अशुद्धि को किस प्रकार दूर किया जा सकता है? उसे प्रतिदिन हिंदी की पुस्तकें पढ़नी चाहिए, पहला ऑप्शन दिया है। उसे हिंदी भाषा का अधिकाधिक प्रयोग करना चाहिए, हाँ ये ज़्यादा ठीक लगा लग रहा है इस वाले से, पहले वाले से, तो पहले वाले को अपन थोड़ा सा नेग्लेक्ट कर देंगे। आगे चलते हैं, उसे हिंदी भाषा के शब्दों की रिकॉर्डिंग करके सुनानी चाहिए, ये तो गलत होगा। हिंदी भाषा की फिल्म दिखानी चाहिए, ये भी गलत है। तो जो दूसरा दिया हुआ है, इन चारों की अपेक्षा ये सही है, ये भी आपको लगाने की कोशिश करना है हमेशा कि चारों की अपेक्षा ये सही है। आगे चलते हैं, शोभना जो है वो बा को ओवा लिखती है, तो उसकी इस समस्या का कारण है, उसकी समस्या का कारण क्या है? डिस्ग्राफिया है, डिसलेक्सिया है, या फिर डिस्कैलकुलिया है, या फिर स्वलीनता है। तो क्या कह रही है, क्या क्या कहा जा रहा है यहाँ? वो बा को ओवा लिखती है, तो इसके लिखने का कारण क्या है शोभना के? तो ये डिस्ग्राफिया है, पहला रहेगा ऑप्शन सही, डिस्ग्राफिया। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है कनक ने कक्षा के सभी छात्रों को सारांश लेखन का कार्य दिया है, इस प्रक्रिया के माध्यम से किस कौशल का मूल्यांकन किया जा सकता है, बताना है आपको। पहला ऑप्शन दिया है श्रवण कौशल का, भाषण कौशल का, लेखन कौशल का, या फिर पठन कौशल का। तो कनक ने कक्षा के सभी सभी छात्रों को सारांश लेखन का कार्य दिया है और इस प्रक्रिया के माध्यम से किस कौशल का मूल्यांकन किया जा सकता है? तो लिखने का है तो सीधी सीधी बात है लेखन कौशल, ये होगा सही उत्तर।
अगले प्रश्न पर चलते हैं, जहां पर दिया हुआ है मूल्यांकन से हमें छात्रों के क्या होता है? केवल गुणों की जानकारी मिलती है, केवल दोषों का पता चलता है, केवल गुण दोष दोनों का पता चलता है, या फिर बुद्धिहीन छात्रों की जानकारी मिलती है। तो मूल्यांकन से हमें छात्रों के क्या होता है? गुण तथा दोष दोनों का पता चलता है कि छात्रों के अंतर्गत अंदर गुण क्या है और दोष क्या है, ये होगा सही। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है शबनम ने कल के मैच का आंखों देखा हाल अपने सहपाठियों को सुनाया। इस स्थिति में शबनम किस कौशल का प्रयोग कर रही है? क्या कह रहे हैं? शबनम ने कल के मैच का हाल, कल के मैच का आंखों देखा हाल सहपाठियों को सुनाया, बिल्कुल ठीक है। तो इस स्थिति में शबनम किस कौशल का प्रयोग कर रही है? यहाँ पर कौन से कौशल का उसको मतलब वो प्रयोग कर रही है ये बताना है। तो उसने बताया है ना, बोल के बताया होगा, जब बताया होगा तो तो सीधी सीधी बात है, वाचन कौशल, लेखन कौशल, श्रवण कौशल या फिर भाषण कौशल। तो भाषण होगा यहाँ पर सही। चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है निबंधात्मक, लघुत्तरात्मक मतलब लघु लघुत्तर तथा वस्तुनिष्ठ किस परीक्षा के स्वरूप हैं? देखिए फिर से, निबंधात्मक, लघुत्तर और वस्तुनिष्ठ किस परीक्षा के स्वरूप हैं? लिखित परीक्षा के हैं, मौखिक के हैं, प्रायोगिक के हैं या फिर साक्षात्कार के हैं? तो बताना है आपको सही उत्तर क्या रहेगा। निबंधात्मक, लघुत्तर तथा वस्तुनिष्ठ किस परीक्षा के स्वरूप हैं? क्या होगा सही उत्तर? लिखित परीक्षा के। ये जो पहला वाला दिया हुआ है यही होगा सही उत्तर। ये हो चुका है प्रश्न। हाँ, आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है राधिका ने अपने भाषण में शिक्षक दिवस पर या फिर शिक्षक दिवस से संबंधित कई महत्वपूर्ण जानकारियां दी। नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प भाषण को ग्रहण करने में सहायक है? क्या होगा इसका सही उत्तर? तो ग्रहण करने में पूछा है, ध्यान से एक और चीज देख लेना। भाषण, राधिका ने क्या कहा? राधिका ने अपने भाषण में शिक्षक दिवस से संबंधित कई महत्वपूर्ण जानकारियां दी। ठीक है, राधिका ने तो बोला है, लेकिन इसको ग्रहण करना है तो आपको तो सुनना पड़ेगा, और सुनने की चर्चा कहाँ होती है आपको पता है। तो लेखन में नहीं होगी, भाषण में सुनने की चर्चा नहीं है क्योंकि यहाँ बोलना है, पठन में भी नहीं है, तो श्रवण होगा। बिल्कुल ध्यान से समझ के और फिर उत्तर देना है, आराम से समझ में आ जाएगा, कोई कठिन नहीं है ये। आगे, गीतिका शब्द को, गीतिका कोई लड़की है गीतिका, जो कि वो शब्द को शब्द बोलती है, ध्यान से, तालव्य सकार को दंत सकार बोलती है। तो मूल्यांकन की किस प्रविधि के कारण इसका पता लगाया जा सकता है? गुणात्मक प्रविधि के द्वारा, परिणामात्मक प्रगति प्रविधि के द्वारा, गुणात्मक तथा परिणामात्मक दोनों, या फिर जांच विधि के द्वारा। क्या होगा सही उत्तर? गीतिका है, गीतिका क्या कर रही है? आ, शब्द को शब्द बोल रही है। तो मूल्यांकन की किस प्रविधि के कारण इसका पता लगाया जा सकता है? तो ये तो सही उत्तर रहेगा परिणामात्मक प्रविधि के द्वारा, क्योंकि इसमें शुद्ध उच्चारण का मूल्यांकन किया जाता है कि शुद्ध उच्चारण हुआ है कि नहीं, यह होगा सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है दिए गए विकल्पों में से किस आधार पर मूल्यांकन की प्रविधि का वर्गीकरण किया जाता है? क्या कह रहे हैं, दिए गए विकल्पों में से किस आधार पर मूल्यांकन की प्रविधि का वर्गीकरण किया जा सकता है? तो क्रियात्मक तथा बोधात्मक, दूसरा दिया हुआ है क्रियात्मक तथा गुणात्मक, तीसरा दिया है परिणामात्मक तथा बोधात्मक, या फिर गुणात्मक तथा परिणामात्मक। तो इनमें से क्या रहेगा सही उत्तर? तो ये होगा चौथा, गुणात्मक तथा परिणामात्मक रहेगा चौथा वाला सही। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है रोमा पहली कक्षा के विद्यार्थियों से बालगीत सुन रही है, इस प्रक्रिया में रोमा किस प्रकार का मूल्यांकन कर रही है? मतलब रोमा है वो क्या कर रही है, पहली कक्षा के विद्यार्थियों से बालगीत सुन रही है, ध्यान से सुन रही है। तो इस प्रक्रिया से रोमा किस कौशल का मूल्यांकन कर रही है, ये ध्यान रखना है। तो पहली क्लास के बच्चे क्या कर रहे हैं, बोल रहे हैं, और जो रोमा है वो सुन रही है, तो उच्चारण कौशल रहेगा यहाँ पर सही। क्या होगा सही उत्तर? उच्चारण कौशल। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है छात्र विषय में रुचि ले रहे हैं या नहीं। छात्र विषय में रुचि ले रहे हैं या नहीं, इसका पता लगाने के लिए हिंदी की अध्यापिका किस विधि का प्रयोग करेगी? क्या होगा इसका सही उत्तर? छात्र विषय में रुचि ले रहे हैं या नहीं, इसका पता लगाने के लिए हिंदी की अध्यापिका किस विधि का प्रयोग करेगी? देखिए, परिणामात्मक प्रविधि का, जांच विधि का, या फिर संचयी आलेख का, या फिर निरीक्षण का। तो सही उत्तर क्या रहेगा? जांच विधि का। जांच विधि का प्रयोग करके पता करेगी वो। तो दूसरा जो सेकंड दिया हुआ है ये रहेगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है इनमें से किस विधि का प्रयोग मौखिक अभिव्यक्ति के लिए किया जाता है? इनमें से किस विधि का प्रयोग मौखिक अभिव्यक्ति के लिए किया जाता है? तो नाटक देखना, नाटक पढ़ना, नाटक सुनना, या फिर नाटक में अभिनय करना। क्या कहा? या फिर नाटक में अभिनय करना। तो क्या होगा सही? इनमें से किस विधि का प्रयोग मौखिक अभिव्यक्ति के लिए किया जाता है? मौखिक अभिव्यक्ति के लिए प्रयोग किया जा रहा है। सही उत्तर रहेगा चौथा, ये वाला।
आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है इनमें से कौन सी प्रक्रिया भाषा कौशल से संबंधित नहीं है? तो कौन सी प्रक्रिया भाषा कौशल से संबंधित नहीं है? सोचना, बोलना, लिखना या फिर पढ़ना। इनमें से कौन सी प्रक्रिया भाषा कौशल से संबंधित नहीं है? ध्यान से, तो सही उत्तर क्या रहेगा? सोचना। सोचना भाषा कौशल से संबंधित नहीं है क्योंकि बोलना है, ये सही है। दूसरा लिखना भी है और पढ़ना भी है, तो ये हो जाएगा अपना सही उत्तर सोचना। आगे चलते हैं, अनुलेख दिया हुआ है, श्रुतलेख दिया है, सुलेख दिया है, किस कौशल से जुड़े हैं ये? अनुलेख, श्रुतलेख और सुलेख। तो श्रवण कौशल से जुड़े हैं, पठन से जुड़े हैं, मौखिक अभिव्यक्ति से जुड़े हैं या फिर लेखन कौशल से जुड़े हैं। तो सही उत्तर क्या रहेगा? अनुलेख, श्रुतलेख और सुलेख, ये चारों के चारों लेखन कौशल से जुड़े हैं, ये हो जाएगा सही। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है इनमें से कौन सा कौशल चित्रात्मक भाषा का प्रतिनिधित्व करता है? इनमें से कौन सा कौशल चित्रात्मक भाषा का प्रतिनिधित्व करता है? तो लिखना, सुनना, बोलना या पढ़ना। क्या होगा इसमें सही उत्तर? इनमें से कौन सा कौशल चित्रात्मक भाषा का प्रतिनिधित्व करता है? क्या रहेगा सही उत्तर बताएं। इनमें से कौन सा कौशल चित्रात्मक भाषा, जब भी चित्रात्मक भाषा की बात आती है तो लिखना जो है ये सही हो जाएगा, लेखन आदि की चर्चाएं चलने लगती हैं। आगे चलते हैं, सेशन का ये लास्ट प्रश्न होगा। इनमें से कौन सा कौशल भाषा सीखने की प्रक्रिया का अंतिम कौशल है? देखिए, भाषा सीखने की प्रक्रिया का अंतिम कौशल पूछा है, तो जो अंतिम कौशल रहता है वो लिखना ही है। श्रवण, भाषण, पठन और लेखन में अंत में ये आता है। और कौशल की जब बात की जाती है, भाषा सीखने की प्रक्रिया हो या फिर भाषा कौशल हो, तो वहाँ पर लिखना जो है ये अंतिम है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर, यहाँ पर दिया हुआ है इनमें से कौन सी क्रिया श्रवण कौशल का हिस्सा नहीं है। ऑप्शन दिए हैं, दिए गए संदेशों को समझना, तो ये है। अपने विचारों को अभिव्यक्त करना, हाँ ये नहीं है क्योंकि इसमें बोलना है। अवधारणाओं को समझना ठीक है, दूसरों के दूसरों के विचारों को समझने का प्रयास करना यह भी ठीक है। तो जो ये सेकंड ऑप्शन है ये हो जाएगा इसका सही उत्तर, जो कि नेगेटिव है यहाँ पर, ये रहेगा सही। तो आज के लिए इतना ही, आगे पुनः इसी प्रकार से अन्य वीडियोस के साथ। आप लोग यदि नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लें और अपने मित्रों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का प्रयास करें। बहुत।